नमस्कार, मैं हूं अक्षय आनंद, आप Live Cities डॉट इन देख रहे हैं। हमारे साथ संजय मयूख हैं, राष्ट्रीय सह मीडिया प्रभारी हैं और अभी Bihar में हैं। तो आगे क्या कुछ रणनीति तैयार कर रही है भाजपा? loksabha chunav अब नज़दीक है, कोई बड़ा प्रोग्राम होने जा रहा है क्या?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी 2014 में जब हम सरकार में आए, उसके बाद से हर अगले दिन देश की जनता के साथ सीधा साक्षात्कार करते हैं और सीधा कार्यक्रम करते हैं। हम कभी बैठे नहीं हैं, हम हमेशा चुनाव के लिए तैयार रहते हैं। और अक्षय जी, आने वाले लोकसभा में भी Bihar में हम 40 के 40 सीट जीतेंगे, क्योंकि पिछली लोकसभा के समय माननीय नीतीश कुमार जी नहीं थे। इस लोकसभा में माननीय नीतीश कुमार जी का भी सहयोग रहेगा और माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम 40 सीटों पर विजय प्राप्त करेंगे, क्योंकि जन राष्ट्रीय जनता दल और उनसे जुड़ी पार्टियां, कांग्रेस, अन्य दल का जनाधार Bihar में समाप्त हो चुका है। लोगों की आस्था माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार के प्रति है।
नरेंद्र मोदी जो प्रधानमंत्री हैं वो रैलियां करना शुरू कर चुके हैं, Bihar में हमें कब देखने को मिलेंगे वो?
निश्चित तौर पे Bihar में Bihar से अगाध लगाव है, अगाध प्रेम है माननीय प्रधानमंत्री जी का। समय तय होते ही हम सबसे पहले आपके Live Cities को निश्चित तौर पे बताएंगे, क्योंकि हम भी Live Cities के बहुत बड़े दर्शक हैं। तो इस तहत हम जरूर बताएंगे और प्रधानमंत्री जी निश्चित तौर पे Bihar में आएंगे, अपना कार्यक्रम भी देंगे, क्योंकि Bihar के साथ लगातार उनका सीधा संबंध रहा है।
एक के बाद एक जो आपराधिक घटनाएं सामने आ रही हैं उसमें कहीं ना कहीं जो व्यवस्था है वो दुरुस्त नहीं नजर आ रही है।
नहीं, देखिए, घटनाएं होती हैं,
हम्म।
हम उसे दुर्भाग्यपूर्ण मानते हैं, हम भी आहत होते हैं कि ये घटनाएं हुई क्यों, लेकिन उस घटना के बाद पहले की सरकारों की तरह नहीं, अब नीतीश कुमार जी और सुशील मोदी जी की सरकार, भारतीय जनता पार्टी और जनता दल की यू की सरकार ने निरंतर जब कभी कोई घटना हुई है, चाहे वो घटना छोटी हो या बड़ी हो, चाहे उसमें छोटे हाथ हो या बड़े हाथ हो, उनको गिरफ्तार करने का काम किया है, हमने कार्रवाई करने का काम किया है, हमने शासन और प्रशासन को जनता की सेवा का माध्यम बनाया है।
हम्म। Tej Pratap Yadav आजकल जनता दरबार हर रोज लगा रहे हैं, कह रहे हैं कि जो सरकार का काम है वो मुझे करना पड़ रहा है।
जब सरकार में थे तो काम नहीं कर रहे थे।
अच्छा।
Tej Pratap जी जब सरकार में थे तो काम नहीं कर रहे थे, अब उन्हें सरकार जब चली गई है तब उन्हें सपने आते हैं, सरकार चलाने के सपने आते हैं, तो उन सपनों के बारे में मेरा क्या कहना।
कह रहे हैं कि अपराधियों के मंसूबे इस कदर बढ़ गए हैं कि उन्हें डर लगता है।
अब उनके डर को हम उन, उन्हें सत्ता का डर क्यों लगता है हमको नहीं पता। सत्ता का डर उनको नहीं लगना चाहिए।
अपराधियों से डर लग रहा है, कोई मार देगा।
नहीं, हमको लग रहा है उन्हें सत्ता का डर लग रहा है और सत्ता उनसे दूर जा चुकी है।
अच्छा। हम्म, सुरक्षा बढ़ाने की मांग कर।
तो सुरक्षा के लिए गृह विभाग में आवेदन करें, वो तो माननीय विधायक है, उन्हें अपने सुरक्षा की फिक्र है ना, जनता की सुरक्षा की फिक्र नहीं है।
हम्म। अच्छा।
उन्हें अपने सुरक्षा की फिक्र है, जनता के बारे में तो उन्होंने कहा नहीं।
हम्म।
उन्होंने तो एक बयानबाजी की, एक राजनीति की, और मेरा मानना है यदि सही में उनको डर लगता है तो उनको गृह विभाग और माननीय मुख्यमंत्री जी से बात करनी चाहिए, वहाँ आवेदन देना चाहिए। बात करने से काम नहीं चलेगा।
हम्म।
एक माननीय विधायक को निश्चित तौर पर एक आवेदन देना चाहिए, उस आवेदन में लिखना चाहिए कि उन्हें किससे डर है भाई।
हम्म। हम्म।
Bihar में आम आवाम राहत महसूस कर रहा है कि कम से कम राष्ट्रीय जनता दल के कुप्रभाव से वो मुक्त हो चुका है।
हम्म।
तो तेज प्रताप जी को भी यदि राष्ट्रीय जनता दल का डर समा रहा हो तो उसके बारे में मेरा कुछ नहीं कहना।
कल राम मंदिर पर अध्यादेश को लेकर जो नरेंद्र मोदी जी ने स्टैंड रखा, उसके बाद Tej Pratap Yadav कह रहे हैं कि भाजपा महज राजनीति कर रही है, उन्हें मंदिर से कोई मतलब नहीं है, अगर मंदिर बन गया तो चुनाव जीतना मुश्किल हो जाएगा।
देखिए, मंदिर हमारे आस्था का विषय है और तेज प्रताप जी के राजनीति का विषय है।
हम्म।
हम मंदिर पर न कभी हमने पूर्व में राजनीति किया है, न आज कर रहे हैं। हम मंदिर के बारे में सीधा आम आदमी से हमारा संबंध है। जिस तरह से आम आदमी की आस्था है, हिंदुस्तान के लोगों की आस्था है, उसी प्रकार से हमारी भी आस्था है, भारतीय जनता पार्टी की भी आस्था है। तेज प्रताप जी से आग्रह करेंगे हर विषय पर राजनीति करें, लेकिन मंदिर को कम से कम राजनीति से अछूता रखें।
चलिए, तो संजय मयूख जी से हमारी बात हो रही थी, जो कुछ भी उन्होंने कहा साफ-साफ आपके सामने रखा। आप Live Cities के साथ बने रहे, क्योंकि Bihar से जुड़े तमाम अपडेट्स हम सबसे पहले आप तक पहुंचा रहे हैं। हमारे Facebook पेज को लाइक करें, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन भी दबाएं। आपका शुक्रिया।